uma ki Indian rasoi में शेयर करने वाली हूँ। आज मैं आप लोग के साथ कच्चे आम के अचार की रेसिपी। तो चलिए वीडियो पे बने रहिए और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, uma ki Indian rasoi में आप सभी का स्वागत है।
aam ka achar बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया हुआ है कच्चा आम। तो अभी मैंने जिस समय का आम लिया है ना, तो इसमें बहुत सारी गुठलियाँ पड़ गई हुई हैं, तो ये इसको काटने में हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो बस इसे थोड़ा सा बचा के काटना है। तो बस ये मैंने लिया है एक पहसुल और इससे हम काटेंगे। तो इसे बहुत ही बचा के काटना है क्योंकि बीच में जब इसके बीज थोड़े से कड़े हो जाते हैं, कुसली आ जाती है इसमें, तो इसे काटने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। लेकिन इसके जो अचार बनते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं। तो बस इस तरह से हमें इसे कट कर लेना है। आप अपने हिसाब से जैसे पीस आप कट करना चाहते हैं उस हिसाब से कट कर सकते हैं। बहुत लोग बड़े अचार बनाना पसंद करते हैं, बहुत लोग छोटे। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में इस तरह से कट किया हुआ है। तो इसी तरह से हम सारे आम के पीसेस को कट कर लेंगे। तो यहाँ देखिए सारा आम का पीस अच्छे से कट चुका है। अब इसे हम धूप में ले जाके सुखाएंगे। तो यहाँ मैंने एक कपड़े को अच्छे से बिछा लेना है और कपड़े पे हमें आम को इस तरह से फैला देना है ताकि ये धूप में अच्छे से सूख जाए। तो बस इसे तीन से चार घंटे के लिए धूप में रख देना है ताकि जो आम है ना वो अच्छे से सूख जाए धूप में। तो अभी देखिए शाम हो गई थी, तो शाम के वक्त मैंने आम को ले आया तो आम अच्छे से सूख गया। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में डालेंगे इसमें हम हींग, और अब इसमें डालेंगे नमक, क्योंकि अचार है तो अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है, तो आप अपने हिसाब से इसमें नमक डाल सकते हैं। और फिर इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो हल्दी, नमक और हींग है वो आम में अच्छे से मिक्स हो जाए। और फिर इसे रात भर के लिए हमने इस डिब्बे में करके रख दिया है। तो सारे आम को पहले इस डिब्बे में हम इस तरह से रख देंगे और जो हल्दी और नमक का ये जो मतलब बन गया था पाउडर, उसको भी इसमें डाल देंगे और फिर इसे बंद करके रात भर के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने रात भर के लिए इसे छोड़ दिया था। और फिर अगले दिन हमने यहाँ पे मसाले हैं कुछ, इसे तैयार करने हैं, तो इसके लिए मैंने लिया है जीरा, अजवाइन, साथ में सरसों, पंचफोड़न, और इसे हमें गैस पे अच्छे से भून लेना है।
तो अब इन सभी को हम अच्छे से पीस लेंगे। साथ में हमने यहाँ पे ले ली है चार से पाँच लाल, सूखी लाल मिर्च। आप चाहे तो इसमें लाल मिर्च पाउडर का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने सूखी लाल मिर्च ली है। तो ये देखिए अच्छे से हमारा मसाला पीस के रेडी हो चुका है। तो ये हमारा मसाला पीस चुका है। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई में रख दी थी तेल, ताकि तेल थोड़ा गर्म हो जाए। तो तेल भी हमारा गर्म हो गया है। और अब हम क्या करेंगे, जो मसाला है इसमें हम तेल को डालेंगे और इसे अच्छे से थोड़ा मिक्स कर लेंगे पहले। और इस तरह से मिक्स करने के बाद ही हम इसमें डालेंगे। तो जो आम था वो देखिए रात भर के बाद से इसमें अच्छे से जो हल्दी और नमक है अच्छे से इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है। और रात भर इसे मैंने छोड़ दिया था, तो इसमें थोड़ा सा पानी भी छोड़ा है। जो आम को मैंने रात भर के लिए रखा हुआ था हल्दी और नमक मिला करके, तो वो थोड़ा पानी छोड़ दिया, तो उसको हटा लिया मैंने। और यहाँ पे ये वाले मसाले इसको डाल के हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा अचार अच्छे से मिक्स हो गया इसमें अब। और यही पानी थोड़ा सा बचा था हल्दी और नमक का, तो इसी में हम डाल देंगे फिर से अचार को, जो मसाले मिक्स करके रखे हुए हैं। और इसी में डाल करके हमें धूप में दो से तीन दिन अच्छे से सुखाना है। फिर मैं डाल दूँगी इसमें थोड़ा सा और नमक मैंने डाल दिया है, क्योंकि अचार में नमक कम थोड़ा लग रहा था, तो आप इसीलिए बोला मैंने आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। और जो इसमें तेल बचा रहेगा वो तेल को इसमें हम डाल देंगे और इसे दो से तीन दिन तक धूप में सुखाएंगे और इस तरह से हमारा अचार बन के रेडी हो जाएगा। तो बस इसी तरह से दो से तीन दिन तक धूप में रखने के बाद ये हमारा aam ka achar रेडी हो चुका है। तो कैसी लगी हमारे आम के अचार की रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care all, thanks for watching.